इसे दुखद ही कहा जाएगा कि दीवाली आते ही प्रदूषण पर बहस छिड़ जाती है। फायर क्रैकर्स मुद्दा बन जाता है। यही नहीं, बात सुप्रीम कोर्ट तक पहुँच जाती है। निर्णय अगर जनता के मन का नहीं है तो उसका आंशिक पालन ही होता है। सत्ता पक्ष मूक मंडूप बना रहता है। सब जानते हैं फायर क्रैकर्स अपनी हद पार कर चुके हैं। एनसीआर पहले ही गैस चैम्बर बन चुका है। फायर क्रैकर्स से प्रदूषण में बढ़ोतरी ही होगी। अब जनता को सोचना ही चाहिए। इस पर स्वतः विराम क्यों न लगाया जाए। दीपावली पर खुशी ही तो मनाई जानी है। यह खुशी किसी और तरह से भी मनाई जा सकती है। जो पैसा हम फायर क्रैकर्स पर खर्च करेंगे उससे गरीबों में, गरीब बच्चों की फीस के रूप में या अन्य कोई भी कल्याणकारी कार्य पर खर्च कर खुशी प्राप्त कर सकते हैं। बेहतर होगा हाई स्कूल लेवल पर प्रदूषण की पूरी जानकारी दी जाए। इसका अच्छा असर देखने को मिलेगा। मैं अपने विद्यार्थियों को इस विषय की संपूर्ण जानकारी मुहैया कराता था। जब प्रदूषण की बात आई है तो हमें गंगा के प्रदूषण पर बात करनी होगी। हमारे यहाँ अतिक्रमण विरोधी कार्यवाही जोरों पर है। शहर को साफ सुथरा व सुंदर बनाने की कोशिश हो रही है। मास्टर प्लान के अधीन कार्यवाही की गई है, लेकिन अभी मास्टर प्लान की कोई योजना है ही नहीं। गंगा प्रदूषण रोकने के पहले शहर में सीवर लाइन डालने व नाले नालियों का बहाव गंगा में जाने से रोकने की बात होनी चाहिए थी। ऐसा कुछ नहीं हो रहा। मेरे विचार से प्रशासन खुद असमंजस में है। उन्हें खुद नहीं मालूम करना क्या है। अंधेरे में तीर मारने का काम हो रहा है। जो वक्तव्य सामने आ रहे हैं उससे लगता है नेहरू रोड व लोहाई रोड को बचाने का कार्य हो रहा है। शहर को बचाने के लिए क्या कोई वैज्ञानिक सलाह ली गई है अथवा नहीं? रेलवे रोड से चौक तक सड़क बनाई जाएगी। अपने अपने घरों या दुकानों का फर्श तीन फीट ऊंचा करवाने की कोशिश कर लें, वरना अभी जो और बाकी है देखना होगा। अपने सभी मित्रों को दीपावली की अग्रिम शुभकामनाएं।